हेलो दोस्तों, आज हम बिहार बीएड के लिए कौन सी बेस्ट बुक रहेगी वो हम लोग देखेंगे। तो आइए देखते हैं। तो देख सकते सबसे पहले हम लोग इसका अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो देखिए कुछ इस प्रकार से ये आया हुआ था, ठीक है ना, मैंने अमेजन द्वारा मंगाया हुआ है। तो देख सकते हैं ये है अरिहंत पब्लिकेशन की बिहार बीएड के लिए बुक, जो कि हिंदी हिंदी मीडियम के लिए है, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से ये बुक साइड से दिखती है, देख सकते हैं आप लोग। इसका मूल्य देख सकते हैं दो सौ पंचानवे रुपया प्रिंट है, ठीक है। और मैं बता दूं, वैसे मुझे फाइनली इसका शिपिंग चार्ज मिलाकर टोटल तीन सौ रुपये का ये पड़ा था, तीन सौ एक रुपये का। तो यदि आप किसी शॉप से लेते हैं तो आपके काफ़ी डिस्काउंट मिल सकता है इसमें। तो मैं तो यही कहूँगा कि आप लोग कोशिश करें कि आसपास की जो आपकी शॉप है उसी से लें। तो देख सकते हैं इसमें पेपर का पैटर्न भी दिया हुआ है, किस प्रकार से पेपर आएगा। और इस किताब में करंट अफेयर से इसकी शुरुआत होती है, ठीक है। तो इस प्रकार से कुछ करंट अफेयर्स इसमें शामिल किए गए हैं। तो आपको जिस सत्र का एग्ज़ाम देना है उसी का आप लोग लेटेस्ट पब्लिकेश आप लोग पब्लिकेशन का लें तो अच्छा रहेगा, ठीक है ना। तो इसमें दे सकते हैं उत्तरमाला जो है कुछ इस तरीके से नंबरिंग वाइज ही है। और ये बता दूं, इस ये जो बुक है ना वो इसमें इसमें ऐसा बताया जाता है कि जनरल नॉलेज जीएस का पोर्शन इसका बहुत अच्छा माना जाता है। तो स्पेशली ये बुक मैंने इसीलिए लिया है कि जीएस इससे अच्छे से पढ़ा जा सके। तो आइए देखते हैं जीएस में क्या है। इसमें आपको पिछले तीन चार साल के भी प्रश्न पत्रों का सॉल्यूशन इसमें देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो देख सकते हैं सामान्य ज्ञान में ये ये टॉपिक हैं। इतिहास से ये है भारत का इतिहास, स्वतंत्रता आंदोलन, विश्व एवं भारत का भूगोल, भारतीय राज्य व्यवस्था एवं संविधान, भारतीय अर्थव्यवस्था एवं पंचवर्षीय योजनाएं, सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, विभिन्न सामाजिक मुद्दे। तो ये टॉपिक्स इसमें दिए हुए हैं जो कि सामान्य ज्ञान के अंतर्गत हैं, ठीक है। तो आइए इसके और भी अंदर देख लेते हैं किस प्रकार से है। तो इसमें देखिए ये है इंग्लिश का पोर्शन, और इंग्लिश का भी पोर्शन इसका अच्छा रहता है।
तो इस प्रकार से इसमें सारी चीज़ों को समाहित किया गया है। तो दोस्तों देखिए, ये सामान्य ज्ञान का जो पोर्शन है यहाँ से स्टार्ट होता है। तो आइए देखते हैं किस प्रकार से इसमें सामग्री को संकलित किया गया है। तो देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से इसमें दिया हुआ है, ठीक है। मध्यकालीन भारत, मध्यकालीन भारत में जैसे सल्तनत काल है, देख सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद भक्ति आंदोलन का भी जिक्र है और भक्ति आंदोलन से रिलेटेड इसमें हिंदी साहित्य के देख सकते हैं कुछ प्रमुख नाम भी हैं। हिंदी साहित्य के इतिहास में भी जो नाम है आते हैं वो महत्वपूर्ण हैं, उनमें से पूछे जा सकते हैं, प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। ये है आधुनिक भारत और मध्यकालीन और आधुनिक भारत, अब ये दोनों टॉपिक्स इतिहास में ज़रूरी हो जाता है बीएड के लिए तैयारी करने के लिए। और राष्ट्रीय आंदोलन आपने देखा, वो भी महत्वपूर्ण टॉपिक है। एक ये है प्रमुख समाचार पत्र पत्रिकाएं, ये भी सभी आप लोग तैयार कर लें, इससे भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। और इस प्रकार से अभ्यास प्रश्न इसमें दिए गए हैं, देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। उसके बाद विश्व एवं भारत का भूगोल, जैसा कि हमने पिछले <clears throat> पन्नों पर हमने दिखाया है कि किस प्रकार से कौन-कौन सी प्रकरण को इसमें शामिल किया गया है, ठीक है। भारतीय राज व्यवस्था एवं संविधान, देख सकते हैं कैसे छोटे-छोटे सारे टॉपिक्स को इसमें कवर किया गया है। और अब ये है सामान्य विज्ञान का पोर्शन, ठीक है। यहाँ से इस प्रकार से शुरू होता है। सामान्य विज्ञान में देख सकते हैं रसायन विज्ञान आया, ठीक है, फिर पर्यावरणीय रसायन, जीव विज्ञान भी है। तो इस प्रकार से विज्ञान के भी सारे पोर्शन अलग-अलग जो महत्वपूर्ण जो टॉपिक्स हैं, जो प्रश्न हैं, वो भी इसमें देख सकते हैं शामिल किए गए हैं। यहाँ अभ्यास प्रश्न के द्वारा आपको बहुत ही मदद मिलने वाली है इसमें। और ये देख सकते हैं विविध जो महत्वपूर्ण समस्याएँ हैं जिस टॉपिक्स पे आपका ज्ञान होना चाहिए, वो सामाजिक मुद्दे भी यहाँ पर दिए गए हैं, जैसे कि आतंकवाद हुआ या भ्रष्टाचार हुआ, बेरोजगारी, निर्धनता, ये सारे टॉपिक्स को कवर करके यहाँ पे यहाँ पे एक अभ्यास प्रश्न दिया गया है। उसके बाद से यहाँ से रीजनिंग स्टार्ट होता है, ठीक है।
देख सकते हैं न्याय निगमन। तो दोस्तों इस प्रकार से ये बुक जो है लगभग साढ़े चार सौ पेज की है, अर्थात चार सौ तीस के आसपास इसमें टोटल पेज इसको मिल जाएंगे आपको। इसमें देखिए एक्यूरेट इसमें पेज नंबर नहीं दिया है, हर टॉपिक को अलग-अलग पेज से स्टार्ट किया है, एक नंबर से स्टार्ट हुआ है। देख सकते हैं लास्ट में बीस इक्कीस दिखा रहा है। तो हर टॉपिक का पेज संख्या अलग-अलग है, तो टोटल पेज संख्या नहीं दिया हुआ है, तो वही साढ़े चार सौ के आसपास होगा। और इस प्रकार से जो है ये किताब का जो समीक्षा है यहीं समाप्त होती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।